Hello everyone, welcome back to my channel the Knowledge Lab. आज के इस वीडियो में हम G7 countries के बारे में डिस्कशन करेंगे और ये देखेंगे कि G7 ग्रुप में कौन-कौन से कंट्रीज शामिल हैं। इसके अलावा ये कब सेटअप हुआ था, इसको बनाने का मेन पर्पस क्या था और G7 से G8 कैसे बना, ये सब चीज़ें आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो आइए अपने वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले G7 जो कि पहले G8 हुआ करता था, इसकी स्थापना 1975 में हुई थी। कब हुई थी? 1975 में। 1975 में दुनिया के प्रमुख इंडस्ट्रियल नेशंस के लीडर्स को एक साथ लाने के लिए इनफॉर्मल समिट के रूप में इसकी जो स्थापना थी वो की गई थी। वहीं इसकी कंपोजिशन की अगर बात करें तो G7 में सात कंट्रीज़ हैं जिनके नाम हैं Canada, France, Germany, Italy, Japan, UK और यूनाइटेड स्टेट्स। ये सात कंट्रीज़ G7 में शामिल हैं। मेन पर्पस की अगर बात करें G7 को बनाने का, तो G7 का main purpose international economic issues पर डिस्कशन करना है। ये ऑर्गेनाइजेशन कभी-कभी इकोनॉमिक इश्यूज़ पर स्पेशल फोकस रखते हुए अदर ग्लोबल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में भी हेल्प करता है। इसके बाद बात करते हैं ये G7 से G8 कैसे बना। ठीक है, G7 से ये G8 कैसे बना। देखिए, सन 1998 में रशिया को फॉर्मली G7 ग्रुप में शामिल कर लिया गया था, जिससे G7 G8 बन गया था। ठीक है, उसके बाद 2014 में क्या हुआ, 2014 में रशियन प्रेसिडेंट द्वारा ईस्टर्न यूक्रेन में सेना भेजकर उस पर कब्जा करने की वजह से काफ़ी आलोचना झेलनी पड़ी थी G8 countries की तरफ से। किसने क्या किया था? देखिए, जो रशिया था, रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन उस टाइम के जो प्रेसिडेंट थे रशिया के, अभी भी वही हैं प्रेसिडेंट 2022 में। तो उस टाइम उन्होंने जो ईस्टर्न यूक्रेन का पार्ट था वहाँ पे अपनी सेना भेजकर जो क्रीमिया का पोर्शन था उसको हड़प लिया था। कब? 2014 में। ठीक है, तो जिसकी वजह से जी एट नेशंस की तरफ से उन्हें काफ़ी क्रिटिसिज्म जो है वो सहना पड़ा था। तो हुआ क्या था उसके बाद, क्रीमिया पे कब्जे की वजह से बाकी सभी कंट्रीज़ ने डिसाइड किया कि रशिया को जी एट से बाहर कर दिया जाए और 2014 में रशिया को ग्रुप से बाहर करने के बाद ग्रुप एट जो था, जो जी एट है, वो ग्रुप सेवन यानी कि G7 फिर से बन गया था। ठीक है, नीचे ये, नीचे G7, G8 और G20 में जो कंट्रीज़ इंक्लूडेड हैं, जो नेशंस इंक्लूडेड हैं, उनके बारे में दिया गया है। तो आइए एक बार इस लिस्ट को भी देख लेते हैं। तो अगर G7 की बात करें सबसे पहले, तो G7 में कौन-कौन से कंट्रीज़ हैं, वो उसमें है आपके Germany, UK, France, Canada, US, Italy और जापान। ये कंट्रीज़ हैं आपके G7 में। वहीं G8 की बात करें तो G8 जो पहले हुआ करता था उसमें एक सिर्फ रशिया था। ठीक है, अब G20 की बात करें तो उसमें कौन-कौन से कंट्रीज शामिल हैं, तो G20 में ये आपके सारे कंट्रीज शामिल हैं। कौन-कौन से, जो अभी हमने पढ़े, इसके अलावा Turkey, European Union, Argentina, Brazil, South Korea, Mexico, China, Indonesia, Saudi Arabia, Australia, India and South Africa. ठीक है, ये सारे कंट्रीज शामिल हैं।
इस वीडियो को या इस पिक को आप थोड़ा चाहें तो स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। आगे अगर आप जो भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम देंगे तो उसमें ये पिक आपकी काफ़ी हेल्प कर सकती है, क्योंकि इसमें जो है बाकायदा सही तरीके से दिया हुआ है G7, G8 और G20 countries में क्या क्या डिफरेंस है या कौन कौन से कंट्रीज़ किस ग्रुप में शामिल हैं। क्योंकि जो एग्ज़ाम में आते हैं तो उसमें कई बार क्या होगा, आपको ऐसे कंट्रीज़ दे देंगे जिसमें कन्फ्यूज़ होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। G7 में मान लीजिए उन्होंने कनाडा, जापान को हटा के साउथ कोरिया, ब्राज़ील को इंक्लूड कर दिया, तो अगर आपको सब चीज़ें जो है क्लियर नहीं होंगी तो उस टाइम कन्फ्यूज़न की वजह से गलती करने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं। सो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो then please do like and subscribe to my channel. Thank you for watching, have a good day.